एशिया की सबसे largest residential university Banaras Hindu University में एडमिशन लेने का हर एक किसी को मन करता है। अब साल 2019 में एडमिशन तो हो चुके, बहुत सारे बच्चों ने अपीयर किया था, बहुतों का सिलेक्शन हुआ, बहुतों का सिलेक्शन नहीं हुआ क्योंकि सीटें सीमित थी। बहुत सारे लोग रिपीट भी कर रहे हैं, वो इस इंतज़ार में लगे हैं कि साल 2020 में हम ज़रूर ही इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक कर लेंगे, चाहे बीए ऑनर्स आर्ट्स हो, सोशल साइंसेस हो, बीएससी मैथमेटिक्स हो, बीएससी बायोलॉजी हो, बीएससी एग्रीकल्चर हो, बीकॉम हो, एलएलबी ऑनर्स हो या फिर बीए एलएलबी का कोर्स हो, और इसी के साथ साथ अनेकों पीजी के कोर्सेस होंगे जिसमें छात्र छात्राएं अप्लाई तो ज़रूर किया होगा, लेकिन किसी कारणवश, चाहे उनकी तैयारी में कमी के कारण या फिर एग्जामिनेशन में कुछ प्रॉब्लम होने के कारण या फिर पढ़ा कुछ और एग्जाम में कुछ और पूछ लिया गया या फिर कुछ कोचिंग इंस्टीट्यूट के चक्कर में पढ़े रहे और क्वेश्चन उनको बताया कुछ और गया और फिर पैटर्न के तौर पर कुछ और ही आ गया, तो फिर इस कारण दिक्कत हुई उन्हें। कोई बात नहीं, अब साल 2020 के लिए बहुत सारे नए विद्यार्थी होंगे जो शायद क्लास ट्वेल्थ में अभी पढ़ाई कर रहे होंगे, कुछ ऐसे भी होंगे जो इस साल के फेल होने के कारण बहुतों ने एडमिशन ले लिया होगा और ये भी सोचा होगा कि शायद मैं अगले साल फिर से ट्राई करूंगा, क्योंकि ऐसी यूनिवर्सिटी में पढ़ने का मौका बहुत कम लोगों को मिलता है। और वाकई मेरी बात माने तो यूनिवर्सिटी तो अच्छी है, बहुत ही अच्छी है, लेकिन कोशिश यही आपकी होनी चाहिए कि पहली बार में ही इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक कर लिया जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। खुशी आपको भी होगी, आपके पेरेंट्स को भी होगी और आपका कोई भी साल बर्बाद नहीं होगा। Young ladies and gentleman, Kundan Kumar Singh presents over here what to do from now to crack any entrance examination of Banaras Hindu University, whether any UG courses or PG courses. Kindly listen very very careful. This video is going to be very very helpful for you people to crack any of the entrance examination of year 2020 from Banaras Hindu University courses. Young ladies and gentlemen, सबसे पहले मैं शुरू करता हूं बीए ऑनर्स आर्ट्स और सोशल साइंसेस से, क्योंकि इनमें सीटें बहुत ज़्यादा है और सबसे ज़्यादा एप्लीकेंट्स भी लगभग दोनों कोर्सेज को मिला दें तो होते हैं। देखिए, पिछले साल से इन दोनों कोर्सेज का बीए ऑनर्स आर्ट्स और सोशल साइंस का एंट्रेंस एग्जामिनेशन कॉमन हो चुका है और इसमें क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात तो करें तो 120 है टोटल, जिसमें ये कंफर्म है कि 30 क्वेश्चंस आपके हिंदी या इंग्लिश के होंगे जिसमें ग्रामर पोर्शन पूछे जाएंगे, लेकिन बाकी 90 क्वेश्चन में से मैथमेटिक्स होगा, रीजनिंग होगा, जनरल साइंस होगा, जनरल नॉलेज होगा, कुछ करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस होंगे, लेकिन इनकी संख्या निर्धारित नहीं है कि कितने क्वेश्चंस आएंगे। अब पिछले साल 60 क्वेश्चन, 90 में से 60 क्वेश्चन सिर्फ रीजनिंग और मैथमेटिक्स के पूछ लिए गए। इस कारण बहुत बच्चों ने आ, कहा कि धोखा हुआ हमारे साथ। कुछ दूसरे यूट्यूब चैनल्स ने यह भी बताया कि बीएचयू कर रही है मनमानी, लेकिन बीएचयू कोई मनमानी नहीं कर रही है। ऐसा आपको क्लियरली नोटिफिकेशन में लिखा हुआ था कि मैथमेटिक्स रीजनिंग के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और कहीं भी ये मेंशन नहीं था कि कितनी संख्या होगी उनकी। अब संख्या जब नहीं है, नहीं दी हुई है, तो बीएचयू ने पूछ लिया तो उसने क्या गलती किया? बहुत अच्छा किया मेरे हिसाब से, तो कोई गलती नहीं की और आपका कोई भी कंप्लेन इस पे रजिस्टर भी नहीं किया जा सकता। चलिए कोई बात नहीं। तो आपको सुझाव यही दूंगा कि बीए ऑनर्स आर्ट्स और सोशल साइंस के एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए आप क्लास टेन तक की मैथमेटिक्स अभी से धीरे धीरे पढ़ना शुरू कीजिए कीजिए। रोज अगर एक चैप्टर भी थोड़ा थोड़ा शुरू करेंगे, आ, कुछ नहीं तो 10 क्वेश्चंस रीजनिंग के भी रोज लगाएंगे और इसी के साथ साथ general knowledge and current affairs या लूसेंट हो, लूसेंट पब्लिकेशन की जो जीके की बुक आती है या फिर किरण पब्लिकेशन की आती है, इसके अलावा मार्केट में और भी कई सारे पब्लिकेशंस की बुक्स हैं जिसको आप पढ़ना शुरू करेंगे। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स हैं जहां से आप करंट अफेयर्स पढ़ सकते हैं। भाषा के लिए हिंदी और अंग्रेजी ग्रामर और वोकेबलरी अगर आपकी बहुत बेहतर हो तो काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएगी, मैं अभी से बता रहा हूं। और इस एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए किसी भी कोचिंग, किसी भी ऑनलाइन कोचिंग या ऑफलाइन कोचिंग की आवश्यकता नहीं है। यंग लेडीज एंड जेंटलमैन, मेरी बात को मानिए, हंड्रेड परसेंट मानिए। आपको दुनिया की कोई भी कोचिंग नहीं है, चाहे बीस हजार रुपए या एक लाख रुपए भी आप दे दीजिए तो आपकी मैथमेटिक्स को दस दिन में बहुत बेहतर बना देगा, दो महीने में बेहतर बना देगा। नहीं, ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है, ये एक एक दिन करके हर दिन मेहनत करेंगे तभी आप आ, मास्टर कर पाएंगे, मास्टरी कर पाएंगे इन सब सब्जेक्ट्स में। रीजनिंग और मैथमेटिक्स सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जहां पे हर एक स्टेप में, हर एक क्वेश्चन में आपकी नई लॉजिक लगती है। ऐसा नहीं है कि बचपन में कखरा मत मात्रा की तरह रटवाया हुआ क्वेश्चन उस जगह पे आएगा और आप हंड्रेड परसेंट उसे सही कर पाएंगे। ऐसा अगर आप सोचते हैं तो बिल्कुल गलत सोचते हैं, ऐसा कभी नहीं हो सकता। इसलिए आपको ज़रूरत है सिर्फ और सिर्फ सेल्फ स्टडी करने की। बाकी गाइडेंस के लिए मैं हंड्रेड परसेंट देने को तैयार हूं और कोई भी पैसे आपसे चार्ज नहीं करूंगा, कभी नहीं करूंगा, ये मेरा वादा है। तो चलिए, ये तो हो रही बीए ऑनर्स आर्ट्स और सोशल साइंस के बीएससी ऑनर्स मैथमेटिक्स और बायोलॉजी के लिए, जिसमें से फिजिक्स और केमिस्ट्री सब्जेक्ट्स तो कॉमन है जो क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के पूछे जाते हैं, लेकिन मैथ्स वालों के लिए मैथमेटिक्स और बायोलॉजी वाले के लिए क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की बायोलॉजी पूछी जाती है। तो भाई साहब या बहनों, आप सबको ये भी बता रहा हूँ कि क्लास इलेवेंथ की भी जो चीज़ें आपने पढ़ रखी होगी उसको भी थोड़ा थोड़ा रिवाइज करना शुरू कर दीजिए। उसके न्यूमेरिकल्स स्पेशली लगाइए, कॉन्सेप्ट्स जरूर लगाइए, मतलब कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होने चाहिए, चाहे फिजिक्स के हो या फिर केमिस्ट्री के हो, और मैथमेटिक्स को भी साइमल्टेनियसली प्रैक्टिस करते चलिए हर दिन। अब क्लास ट्वेल्थ में होंगे, maximum maximum of the students who want to take on entrance examination of BSc honours mathematics of BHU तो आपको सभी को बता रहा हूँ कि कृपया करके आप क्लास इलेवेंथ के भी कुछ थोड़ा थोड़ा, क्योंकि ऑलरेडी आपने पढ़ा हुआ है तो आपकी स्पीड ऑलरेडी बहुत अच्छी बन चुकी होगी, तो थोड़ा थोड़ा लेना शुरू कीजिए। एनसीईआरटी पैटर्न सबसे बेहतर है। मान लिया जाए आप किसी दूसरे स्टेट बोर्ड से भी पढ़ाई कर रहे हैं, यूपी बोर्ड से हो, बिहार बोर्ड से हो, तो भी कोई समस्या नहीं होगी, because सबके सिलेबस लगभग लगभग कॉमन है क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो कृपया उन सबको सिलेबस को रिवाइज कीजिए। बाकी ज़्यादातर कुछ करने के लिए आपको थोड़ा सा प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर पाँच साल छः साल का डाउनलोड कर लीजिए, और लास्ट में जब दो महीने बचेंगे, तीन महीने बचेंगे एंट्रेंस एग्जामिनेशन से, तब हम आपको सूचित करते रहेंगे कि आपको क्या हंड्रेड परसेंट करना है, क्योंकि अब आपकी तैयारी लगभग हो चुकी होगी तब तक, जब तीन महीने दो महीने पहले की बात कर रहा हूँ, तब फिर हम आपको गाइड करते रहेंगे। लेकिन अभी से क्या करना है ये हम आपको बता दे रहे हैं। एल एल बी और B A L L B honours दोनों के विद्यार्थी छात्र छात्राएं काफ़ी संख्या में अप्लाई करते हैं, तो आप दोनों के लिए मैं क्लियर कट सजेशन देता हूं कि आपकी अंग्रेजी जितना जितनी बेहतर होगी उतना बढ़िया होगा। इस बार के क्वेश्चंस की बात करें तो इवन एलएलबी में थ्री ईयर एलएलबी ऑनर्स में एंट्रेंस एग्जामिनेशन में जो ज़्यादा क्वेश्चंस थे वो कुछ लॉ से क्वेश्चन पूछे गए थे, इसलिए आपको मैं बता दूं दे रहा हूं कि कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए लॉ एंड लीगल एप्टीट्यूड से रिलेटेड क्वेश्चंस के लिए आपको यूनिवर्सल की गाइड जो आती है आ, वो सबसे बेहतर है, सबसे बेहतर है। अभी से उसको पढ़ना शुरू कर दीजिए। कुछ बहुत ज़्यादा चैप्टर नहीं है, बहुत ज़्यादा लंबे चौड़े नहीं है। मैं मान लेता हूं कि अगर हर दिन एक एक घंटे भी पढ़ेंगे तो दो महीने में आप इस पूरी बुक को ख़त्म कर सकते हैं, एक एक घंटे पढ़ने के बाद में भी, और सब कुछ सिलेबस कवर हो जाएगा आपसे, कोई समस्या नहीं होगी। तो एलएलबी के लिए खासकर थ्री ईयर के लिए, बाकी बी एलएलबी का कंपटीशन ज़्यादा टफ है तो सीटें केवल सिक्सटी है, तो इसलिए आपको क्लैट लेवल की प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, चाहे वो इंग्लिश हो, वो मैथमेटिक्स हो, वो general knowledge and current affairs हो, या फिर लीगल एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस हो। तो इन सभी क्वेश्चंस के साथ साथ आपके पास स्पीड भी होनी चाहिए, एक्यूरेसी भी होनी चाहिए। आप मान के ये चलिए कि 450 अंकों की इस परीक्षा में आपको 310 से ऊपर स्कोर का टारगेट रख लेकर चलना होगा, तभी इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक कर पाएंगे। बाकी कॉमर्स की बात करें तो कॉमर्स के विद्यार्थियों को जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्लियर करना चाहते हैं हंड्रेड परसेंट, उनको यही करना होगा कि कॉमर्स के क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के सिलेबस को अच्छे तरीके से करना होगा। पहले ऐसा होता था कि जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स और थोड़े बहुत मैथमेटिक्स के नॉर्मल क्वेश्चंस पूछ लिए जाते थे, जिसमें साइंस के विद्यार्थी भी अप्लाई करते थे और सक्सेसफुल भी हो जाते थे। लेकिन अब करने के लिए आपको थोड़ा कॉमर्स के क्वेश्चंस को लेना ज़रूरी है और मैथमेटिक्स क्लास टेंथ तक की ठीक ठाक आपको आनी चाहिए, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं, हालांकि वो आसान होते हैं और इसके लिए भी कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट की ज़रूरत नहीं है। हाँ, एक बात ज़रूर करना चाहूँगा, कहना चाहूँगा कि मॉक टेस्ट के लिए अगर कोई test series free of cost online मिल जाएगी आपको, बहुत सारे प्रीवियस दस साल के क्वेश्चन पेपर सोल्व कर लीजिएगा, that will help you lot in a better way to crack this entrance examination.
अब एक और कोर्स है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बीएससी एग्रीकल्चर ऑनर्स। ये कोर्स हालांकि कुल मिलाकर संख्या सिर्फ 260 है सीटों की, main campus as well as Rajiv Gandhi south campus की बात करें, लेकिन इसमें जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, जो नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स हैं वो सत्तर हज़ार से लेकर के अस्सी हज़ार के बीच में होते हैं। कंपटीशन बहुत ज़्यादा टफ है क्योंकि इसमें सभी साइड्स के बच्चे आ जाते हैं, चाहे वो आईआईटी की तैयारी कर रहे थे या फिर मेडिकल की तैयारी कर रहे थे, कुछ बीएससी नॉर्मली इंटरमीडिएट वाले थे जो BSc honours mathematics as well as biology का एग्जामिनेशन दे रहे थे वो भी आ जाते हैं। इसलिए भीड़ इसीलिए बढ़ जाती है क्योंकि सभी विद्यार्थी जितने भी साइंस बैकग्राउंड के होते हैं, चाहे मैथ से हो, बायोलॉजी से हो या एग्रीकल्चर से हो, सभी के सभी के लिए ये रास्ता खुला होता है। कौन सा? बीएससी एग्रीकल्चर वाला। तो ये कंपटीशन टफ है, लेकिन इसके लिए जो स्ट्रैटेजी है, केवल 100 क्वेश्चंस होते हैं भाई, 300 अंकों की ये परीक्षा होती है जिसमें 50 अंक सभी के लिए, कल 50 क्वेश्चन सभी के लिए कंपलसरी होते हैं। वो होते हैं 25 क्वेश्चंस आपके केमिस्ट्री के और 25 क्वेश्चंस होते हैं आपके रीजनिंग के। तो इन दोनों में मास्टरी करने के लिए क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की सबसे पहले तो केमिस्ट्री, चाहे इनऑर्गेनिक हो या फिर ऑर्गेनिक हो, उसको अच्छे तरीके से पढ़ जाइए। और मैं कहता हूं कि एनसीईआरटी की जो बुक है केमिस्ट्री की, that is the best, that is the best. और इन हिंदुस्तान में किसी भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए क्लास ट्वेल्थ लेवल तक का हो, चाहे वो आईआईटी हो, चाहे वो मेडिकल हो, चाहे वो आईसीएआर हो या फिर कोई भी ऐसा एग्जामिनेशन हो जिसमें केमिस्ट्री पूछी जाती है, तो उसके लिए that is more than enough NCERT pattern chemistry class eleventh and twelfth. Young ladies and gentleman, kindly believe me, believe me, आप सेल्फ स्टडी करके इन सब सारी चीज़ों को पूरा कर सकते हैं। ऑलराइट, और इसी के साथ साथ थोड़ा थोड़ा रीजनिंग के क्वेश्चंस लेते रहिए, आ, कोशिश करते रहिए इन्हें सॉल्व करने की, क्योंकि 25 क्वेश्चंस इसमें आते हैं। आप ये अभी से टारगेट रखिए कि 50 क्वेश्चन जो केमिस्ट्री और रीजनिंग के आएंगे उसमें से कम से कम आपको, कम से कम मैं आपको बता दूं कि 50 क्वेश्चंस में से 50 क्वेश्चंस में से आपको 45 से 45 से ऊपर सोल्व करना होगा सही। और जो क्वेश्चन गलत आ, मतलब कि डाउटफुल लगे तो उसको मत टच कीजिएगा। 45 प्लस करेंगे आप 100% सही करके ले, लेके जाएंगे। अब दूसरे पोर्शन की बात करते हैं जो ऑप्शनल होता है, जिसमें मैथमेटिक्स और फिजिक्स के 50 क्वेश्चंस, 50 क्वेश्चंस आपके एग्रीकल्चर के और 50 क्वेश्चन क्लास इलेवेंथ के बायोलॉजी के होते हैं। इन तीनों में से कुछ भी एक कर सकते हैं। तो सजेस्ट तो मैं यही करना चाहूंगा कि आपको एग्रीकल्चर वाला पोर्शन लेना चाहिए क्योंकि उसका बहुत सीमित होता है और उसकी तैयारी के लिए या तो आप यूपी बोर्ड एनसीईआरटी पैटर्न की भी बुक्स आती हैं एग्रीकल्चर की, नहीं तो ICAR Indian Council of Agriculture Research की जो बुक आती है उसकी <coughs> बुक्स प्रिपरेशन के लिए गाइड को खरीद करके एग्रीकल्चर का पोर्शन पूरा कर लीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा नहीं है और मुश्किल से बारह तेरह चैप्टर्स हैं जिसको आप बहुत ईज के साथ कर सकते हैं। बाकी मॉक टेस्ट के लिए ऑनलाइन चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारी मिल जाएंगी, जहां से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। क्वेश्चन बैंक की पीडीएफ डाउनलोड कर ले सकते हैं, जहां से आप हर दिन प्रैक्टिस करेंगे, हज़ारों हज़ार क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो उसी में से रटे पिटे क्वेश्चंस आएंगे आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में, जिसको आप हंड्रेड परसेंट सही कर पाएंगे। बाकी पोस्ट ग्रेजुएशन के किसी भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए कुछ बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी दूसरी यूनिवर्सिटी के अगर स्टूडेंट हैं और उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में आप पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो ग्रेजुएशन में जितना कुछ आपने पढ़ा है उसको अच्छे तरीके से रिवाइज कर लीजिए। इसके अलावा बीएचयू के उस particular post graduation entrance examination के पिछले पांच साल का पेपर को सॉल्व कीजिए दो बार, तीन बार, चार बार। इसके अलावा अगर और भी अपनी आ, अपनी स्थान, अपने एंट्रेंस में पोजीशन हंड्रेड परसेंट कंफर्म करना चाहते हैं तो एक काम और कर सकते हैं कि आपको करना क्या होगा कि नेट जो होता है, national eligibility test, alright, national eligibility test की जो बुक्स आती हैं मार्केट में, चाहे वो पाथफाइंडर की हो या फिर मैग्रो हिल्स की हो या फिर किसी भी पब्लिकेशन की हो, आप देख लीजिएगा, अरिहंत पब्लिकेशन की भी अच्छी होती है, मैग्रो हिल्स भी बहुत अच्छी होती है। तो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के मान लिया जाए इंग्लिश में अच्छी खासी भीड़ होती है, मास कम्युनिकेशन में अच्छी खासी भीड़ होती है। हालांकि मास कम्युनिकेशन में तो क्वेश्चन जो होते हैं आपके general knowledge and current affairs कुछ, और उसके अलावा कुछ रीजनिंग के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, लेकिन पर्टिकुलर जैसे कि हिस्ट्री की बात कर लिया मैंने, ज्योग्राफी की बात करूँ, इंग्लिश की बात करूँ, फिलोसफी की बात करूँ, ऑल राइट, सोशियोलॉजी की बात करूं, इकोनॉमिक्स की बात करूं, तो इन सब में जितना कुछ मैंने बताया सिलेबस के अलावा, पिछले पाँच साल के क्वेश्चन पेपर के अलावा, आपको एक और काम करना होगा कि नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट की कोई भी बुक आपको खरीद करके पढ़ लेना होगा और अभी से धीरे धीरे शुरू कीजिएगा तो ये काम हो जाएगा, कोई बहुत मुश्किल नहीं है। और आप जिस भी सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन कर रहे हो कृपया करके उन तीनों साल का सिलेबस को अच्छे तरीके से रिवाइज कर लीजिएगा और बीएचयू के पिछले पाँच साल को पेपर को अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देखने के बाद में कृपया करके मैक्सिमम लोगों तक शेयर कीजिएगा। Young ladies and gentleman, thank you for watching and all the best for your bright future. God bless you all.